हेलो गाइस तो देखो आज मैंने यहाँ पर बनाई हूँ छोले, जो कि बहुत ही यूनिक तरीके से बनाया है। तो छोले तो आपने बहुत सारा बनाया होगा, लेकिन एक बार मेरे तरीके से भी बना के देखना, बहुत टेस्टी बनेगा ये। तो ये छोला बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ है। यहाँ पर हमने छोले को पानी में सात से आठ घंटे के लिए सोक करने के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद मैंने अच्छे से इसको वॉश करके धो के और इस कुकर में डाल दिया है। इसमें मैं कुछ मसाले डालूँगी। तो सबसे पहले इसमें खड़े मसाले डालेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार मैंने यहाँ पर लौंग ले लिया है, चार छोटी इलायची डाल रही हूँ और आधा चम्मच जीरा जीरा कच्चा ही है तो आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। इसके बाद दो प्याज मैं डाल रही हूँ, आठ दस लहसुन की कलियाँ, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा और तीखा आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हो, कम ज़्यादा। मैंने यहाँ पर चार पाँच मिर्ची डाल दी है, ग्रीन चिली। उसके बाद आधा चम्मच मैं यहाँ पर काली मिर्च को कूट के डाला है, आप चाहे तो साबुत भी डाल सकते हो। और यहाँ पर आधा चम्मच हमने नमक डाल दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो लाल लाल टमाटर ले लिया है, इसको भी अच्छे से वॉश करके मैं इसमें डाल दिया है। और एक छोटा सा मटर का टुकड़ा डाल दिया है। तो आप मसाले में जैसे प्याज, टमाटर ये सब कम ज़्यादा कर सकते हो आप आपके हिसाब से। और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो पानी डालने के बाद कुकर को हम बंद कर देंगे और इसमें हम सात से आठ सीटी लगा देंगे। तो चार सीटी मैं इसको हाई फ्लेम पे लगाऊँगी और चार सीटी लो फ्लेम पे लगाऊँगी, तो ये परफेक्ट छोले गल के तैयार हो जाएगा। यहाँ पर देखो ये बन चुका है, तो इसको कुकर को ढक्कन हमने खोल दिया है और ये कितने अच्छे से सारे मसाले और ये छोले भी गल चुके हैं। तो हमने इसमें जितने भी सामान डाले थे मसाले सब सबको हमें निकाल लेना, जैसे टमाटर हो गया, प्याज हो गया, अदरक, लहसुन, हर एक मसाले को इसमें से हमें निकाल लेना है, एक एक करके, एक भी नहीं छोड़ना है। जितने भी खड़े मसाले डाले थे उसे भी हमें निकाल लेना है। इस तरीके से एक बार आप बनाओगे ना तो यकीन मानो बहुत टेस्टी बनेगा ये छोले। और यहाँ पर जितने भी हमने मसाले डाले थे सबको एक एक करके मैं निकाल रही हूँ। खड़े मसाले को हमें अलग से रखना है। आप चाहे तो इसको डाल भी सकते हो सब्ज़ी बनाते समय, जब हम इसको छोंके लगाते हैं तब, नहीं तो हम इसको साइड में रख देंगे। इसका फ्लेवर काफ़ी है, इसलिए अब हमें खड़े मसाले इसमें नहीं डालने हैं। और यहाँ पर जितने भी हैं सबको हम बन, प्यूरी बना के तैयार कर लेंगे इन सब मसाले को।
तो देखो छोले कितने अच्छे से जो है गल चुके हैं। इसमें ना मैं सोडा डाला, ना कुछ डाला, लेकिन फिर भी ये कितने अच्छे से छोले गले हुए हैं। तो बहुत अच्छे से छोले पक चुके हैं यहाँ पर। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पर एक पैन को गैस पे चढ़ा दूँगी। तो मैंने एक पैन को चढ़ा दिया गैस पे और इसमें हम दो से तीन सरसों का तेल डाल दिया है। थोड़ी सी हम इसमें जीरा डाल रहे हैं। और देखो तेल इतना गर्म हो गया कि जो मैंने मसाले की प्यूरी बनाई ना, ये डालते ही इसमें इतना धुआँ छोड़ने लगा, इतना धुआँ छोड़ने <laughs> लगा कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। फिर हमें धीरे धीरे इसमें हमने सारे प्यूरी डाल दी है, जो कि हमने मसाले जो उसमें हम डाले थे ना छोले में, प्याज, टमाटर ये सब निकाल के उसी को यहाँ पर प्यूरी बना के हमने इसमें डाला है। तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है इस टाइप से। अब यहाँ पर सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट इसको अच्छे से भूनेंगे। तो दो से तीन मिनट भुनने के बाद देखो इसमें तेल भी कितना रिलीज़ होने लगा है। अच्छे से ये मसाला भुन गया है। इसमें मैं डाल दूँगी कुछ मसाले। तो उसमें मैंने लाल मिर्च ले ली है, कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी और टेस्ट के अनुसार नमक। बस तीन चीज़ ही हमने यहाँ पे डाला है। कोई धनिया पाउडर और कुछ भी नहीं डाला है। मसाले ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें हम और बहुत अच्छा बन के ये तैयार होता है। तो यहाँ पर एक दो मिनट और मैं भून लूँगी। इसके बाद इसमें मैं चना मसाला डाल रही हूँ दो चम्मच। बस मसाले में यही डालना है और कुछ भी नहीं डालना है। दो चम्मच हमने भर भर के चना मसाला डाल दिया है। आप चना मसाला पसंद नहीं करती हो तो किचन किंग भी डाल सकते हो। सारे मसाले को अच्छे से भून लेना है जब तक कि इसमें तेल ना छोड़े। तो अच्छे से भुनने के बाद इसमें देखो मैं लास्ट में डाल रही हूँ केचप। ये केचप आपके अपने मन के हिसाब से डाल सकते हो। मन हो तो डालो, ऑप्शनल है, नहीं मन है तो नहीं भी डाल सकते हो। तो अगर डालने से टेस्ट अच्छा होता है इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच डाल दिया है केचप। सारे मसाले को अच्छे से भून लिया है हमने यहाँ पर। अब इसमें डाल रही हूँ छोले। तो छोले डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर हमें इसमें पानी की मात्रा बढ़ाना हो या घटाना हो तो आप इसमें पानी ऊपर से और भी डाल सकते हो। तो मैं इसमें थोड़ा सा और भी पानी डाल दिया है। और कुकर को ढक्कन बंद कर देंगे। और बंद करने के बाद इसमें हम दो से तीन सीटी लगाएँगे। अब ज़्यादा सीटी नहीं लगाएँगे, दो से तीन सीटी लगाएँगे।
तो ये छोले देखो यहाँ पर हमारा छोला बन के तैयार हो चुका है, बहुत झटपट बन के तैयार होता है, बहुत कम समय में आप इसे बना लोगे। तो यहाँ पर छोले देखो कितने अच्छे से गल चुके हैं। अगर आप चाहते हो छोले को थोड़ा अच्छे से मिक्स करना तो इसको दबा दबा के चम्मच इस टाइप से आप इसको मिक्स कर सकते हो। और बहुत अच्छे से छोले जो है बन के यहाँ पर तैयार हुआ है। खाने में भी उतना ही टेस्ट आता है इसका। तो इस टाइप से बना के देखना। अब एक बार इसके बाद इसमें मैं लगा दूँगी छोंका। तो छोंका में मैं यहाँ पर एक चम्मच घी डाला है। इसमें थोड़ी सी जीरा डाल के मैं छोले को लास्ट में छोंका लगाऊँगी। इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो देखो छोंका लगाने के बाद कितना अच्छा इसका टेस्ट आया है। तो छोला जो है ये इस टाइप के छोले आप किसी भी चीज़ में खा सकते हो। पूरी, पराठे, भटूरे, चावल, जिसमें मन हो उस टाइप से आप खा सकते हो। चलो मैं यहाँ पर लगा लेती हूँ थाना, सॉरी खाना। <laughs> और इस टाइप से आप छोला बना के तैयार कर सकते हो और अपने मन मुताबिक चीज़ों के साथ सर्व कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।